स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
HTML quotation comments देखे हैं।
टैग ब्लॉकवोट को HTML में उद्धृत करने के लिए किया जाता है। यह टैग टेक्स्ट के एक बड़े भाग को उद्धृत करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जो एक ब्लॉक में दिखाई देगा। यह टैग पाठ के साथ संबंधित मेटाडेटा मेटाडेटा को भी शामिल कर सकता है, जैसे कि उद्धरण का लेखक या स्रोत। ब्लॉकवोट टैग का उपयोग एक बड़े टेक्स्ट ब्लॉक के लिए किया गया है, जो उद्धृत किया गया है। टैग के अंदर लेखक या स्रोत की जानकारी शामिल की गई है। आप इसे आपकी आवश्यकतानुसार अनुकूलित कर सकते हैं।
HTML टैग को छोटे उद्धरणों शॉर्ट कोटेशंस को दिखाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। टैग का उपयोग इनलाइन उद्धरणों के लिए किया जाता है, जो पैराग्राफ या अन्य टेक्स्ट एलिमेंट्स के अंदर होते हैं। डॉट इस उदाहरण में टैग का उपयोग विभिन्न छोटे उद्धरणों को प्रदर्शित करने के लिए किया गया है। यह इनलाइन टैग है, इसलिए इसे पैराग्राफ या अन्य टेक्स्ट के अंदर स्थानांतरित किया जा सकता है।
HTML टैग का उपयोग शब्दों या वाक्यांशों के लिए किया जाता है, जो किसी विशेष शब्द या शब्दों को संक्षेप में प्रदर्शित करते हैं, जिन्हें सामान्यतः विभिन्न छोटे अक्षरों में प्रकट किया जाता है। इसे अक्षर संक्षेप अब्रीविएशन कहा जाता है। टैग का उपयोग HTML के लिए संक्षेप को प्रदर्शित करने के लिए किया गया है। टाइटल विशेषता का उपयोग करके आप एक सूचना टूलटिप प्रदान कर सकते हैं।
HTML टैग का उपयोग वेब पृष्ठों पर संपर्क जानकारी प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। टैग का उपयोग वेब पेज पर संपर्क जानकारी, लेखक का नाम, पता, ईमेल या अन्य संपर्क जानकारी को प्रदर्शित करने के लिए किया जा सकता है। टैग का उपयोग कंपनी या लेखक के संपर्क जानकारी को प्रदर्शित करने के लिए किया गया है।
ध्यान दें कि टैग का उपयोग केवल पृष्ठ के संपर्क जानकारी के लिए होना चाहिए और इसे लेखक की जानकारी के रूप में नहीं उपयोग करना चाहिए।
HTML टैग का उपयोग एक उपनाम, वेब पृष्ठ या किसी अन्य क्रियाकलाप का उद्धारण करने के लिए किया जाता है। ये टैग विशेषकर किसी उपनाम, ग्रंथ, फिल्म, गीत या किसी अन्य कृति के उद्घाटन के लिए उपयोग होत है। टैग का उपयोग लेखक का नाम और उनके उपनाम के उद्घाटन को दर्शाने के लिए किया गया है। टैग का उपयोग किसी कृति के नाम को रूपांतरित करने के लिए भी किया जा सकता है, लेकिन ये संभावना से ऊपर की।
HTML BDO tag bi directional override का उपयोग टेक्स्ट की दिशा को बदलने के लिए किया जाता है। इस टैग का उपयोग उपयोगकर्ता की भाषा में लिखे गए शब्दों की दिशा को बदलने के लिए किया जा सकता है। टैग का उपयोग किया गया है ताकि बाई डायरेक्शनल ओवरराइड शब्दों की दिशा बदल सके। दिर विशेषता का उपयोग उपयोगकर्ता की भाषा की दिशा को निर्दिष्ट करने के लिए किया जा सकता है। टैग को उपयोगकर्ता की भाषा के लिए आरटीएल के साथ उपयोग किया गया है, जिससे टेक्स्ट की दिशा बायां से दाएं में बदल जाती है।
HTML comments एक वेब पृष्ठ के कोड में नोट्स या टिप्पणियों को शामिल करने के लिए उपयोग होते हैं। ये टिप्पणियां ब्राउज़र द्वारा दृष्टिगत नहीं की जाती हैं, लेकिन वेब डेवलपर्स और टीम के सदस्यों के लिए सहायक होती हैं, जो कोड को समझने, बदलने और बग्स को सुधारने में सहारा करती हैं। टैग्स के बीच के स्थानों पर रखे गए टेक्स्ट को ब्राउज़र द्वारा दृष्टिगत नहीं किया जाएगा और इसे टिप्पणी के रूप में समझा जाएगा। इसका उपयोग वेब पृष्ठ को डेवलप करते समय कोड की स्थिति और स्व।